नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, चौथा जो पार्ट था Lockdown_Series का, जिसमें हमने Boat & Stream खत्म किया था, तो पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ था, बीच में कुछ इशूज की वजह से क्लास बंद हो गई थी। तो मैंने आप सभी से कहा था कि Boat & Stream को मैं पूरा खत्म करा दूंगा, एक छोटी सी वीडियो आपको रिकॉर्ड करके मैं दे दूंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा पार्ट तो बचा नहीं था। तो ये हम लोग वीडियो में देखेंगे, कंप्लीट Boat & Stream खत्म कर देंगे। Then इसके बाद जैसे ही पांचवा Lockdown_Series आएगा, मतलब कुल मिला के हमने ये सोचा था कि 20 दिन 20 मैराथन चलेगी, बट आप सभी को पता है कि लॉकडाउन चल रहा है पूरे उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में जो लॉकडाउन है वो 5 मई तक बढ़ चुका, तो अदर फैकल्टीज का आ पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। तो इसी वजह से इस Lockdown_Series को मैं, मैं तो अकेले ही कंटिन्यू कर रहा हूँ, जितना भी हो पाएगा मैक्सिमम कंटिन्यू करूंगा। मंगलवार से Lockdown_Series भी पूरी तरीके से कंटिन्यू हो जाएगी। और अब हम बात करते हैं Boat & Stream का बचा हुआ पार्ट जो हमने छोड़ा था उस दिन, और उसको कवर करेंगे पूरी तरीके से, ताकि कुछ भी जो है वो बचा नहीं रह जाए और आपका कंप्लीट चैप्टर यहाँ पे खत्म हो जाए। तो आखिरी जो क्वेश्चन हमने देखा था, अगर आपने चौथा वाला लॉकडाउन पार्ट ना देखा हो तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको वहां पे मिल जाएगा। और चौथा वाले में हमने ये क्वेश्चन में आखिरी कर रखा था, जहां पे ये आपको डिस्टेंस नहीं, यहाँ पे समय दे रखा था 5 घंटे का, और वहां पे समय 7 घंटों का दे रखा था। मैंने तरीका बताया था कि आपको पास ऑलरेडी यहाँ पे समय दे रखा है 5 घंटे और 7 घंटे का, आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे समय दे चुका है। अब आपको पता है कि समय के बाद हमें क्या चाहिए होता है, हमें चाहिए होता है स्पीड, है ना। क्यों? क्योंकि स्पीड इसलिए भी चाहिए क्योंकि हमारे आगे पास आगे जो है वो उसने स्पीड की बात करा है कि करंट जो है वो 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। तो आगे अगर उसने स्पीड की बात रखी है तो मुझे स्पीड भी चाहिए, और हमने ये फॉर्मूला पढ़ रखा है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी स्पीड और टाइम एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो स्पीड यहाँ पे 7 और 5 आ जाएगी। अब अगर हमें रिलेटिव स्पीड बतानी है तो 7 5 12 और 7 में से 5 जाएगा 2, और यही जो होती है हमारे पास धारा वाली गति होती है, क्योंकि इधर साइड अप स्ट्रीम है। ये बात मैंने आपको चौथे वाले पार्ट में बताई, Lockdown_Series में जाके देखिएगा, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, कुछ भी आपके लिए बचेगा नहीं। अब ये आपका 2 हो गया, और एक्चुअली में क्वेश्चन में धारा की स्पीड भी 2 ही दे रखी थी, तो यहाँ पे 2 है तो धारा की स्पीड भी 2 है, तो 2 रेशियो बराबर 2, 1 रेशियो बराबर 1 आ गया। हमसे कहता है नाव की चाल बताइए, नाव की चाल है 12, अगर 1 रेशियो बराबर 1 तो 12 रेशियो बराबर 12 किलोमीटर पर आवर, यानी क्वेश्चन में जो आपसे नाव की चाल पूछा है वो यहाँ पे बिल्कुल 12 सही आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपका कवर हो गया। अब आते हैं इसके बाद ये वाले क्वेश्चन को कवर करते हैं, ध्यान से पढ़िएगा, बहुत तगड़ा बहुत बेहतरीन सा ये क्वेश्चन है। शांत जल में एक व्यक्ति के नाव खेने की गति हमारे पास दे रखा है, धारा के अपोजिट दिशा में एक खास दूरी तय करने में जो समय लगता है वो धारा की दिशा में लगे समय का 2 गुना है, तो धारा की गति बताइए। अब ये तो आसान क्वेश्चन है, है कि नहीं है? क्यों? क्योंकि हमें ये कह रहा है डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में जो समय लग रहा है वो अप वाले में 2 गुना लग रहा है, और डाउन स्ट्रीम जो होती है वो बोट की स्पीड होती है और अप वाली जो होती है वो करंट की स्पीड होती है। समय 2 गुना लगा तो मैं कह सकता हूं स्पीड उल्टा हो जाएगा, और रिलेटिव स्पीड क्या होता है, 2 और 1 3, 2 में से 1 जाएगा 1, क्योंकि रिलेटिव स्पीड एक बार डाउन स्ट्रीम में जब जाती है तो रिलेटिव स्पीड प्लस हो जाती है, और जब अप स्ट्रीम में होता है तो वही रिलेटिव स्पीड माइनस हो जाती है।
फिर हमसे कहता है नाव खेने की गति 9 है, मतलब इस क्वेश्चन में आपको नाव चलाने की स्पीड उसने दे रखा कि भाई नाव कितनी स्पीड से चल रहा है। अब नाव की जो स्पीड है उसने कहा कि 9 है। अब नाव की स्पीड कौन सी होती है, ये बोट वाली जो है वो नाव की स्पीड है, इसकी वैल्यू उसने 9 दे रखा है, यानी 3 रेशियो की वैल्यू उसने क्या दे रखा है, 9 दे रखा है। तो हमारे पास एक रेशियो कितना आ गया, 3 आ गया। उसने कहा भाई धारा की गति बताओ, धारा कितनी है, एक रेशियो, तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ गई, 3 आ गई, यानी 3 kilometre per hour is the right answer of this question. Question का सही आंसर 3 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट हमने एक बार क्लियर कर लिया तो क्वेश्चन को आराम से रेशियो मेथड से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं बिना किसी परेशानी का। और बहुत ऐसे दिक्कत नहीं कि हम ऐसे क्वेश्चन को और किस तरीके से सॉल्व करें, जब इतना आसान मेथड है तो दूसरा हमें सोचना नहीं कि दूसरा हम किस तरीके से सॉल्व कर पाए। अब जैसे ये क्वेश्चन भी रेलवे परीक्षाओं, एसएससी परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं, जरा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और देखिए एक बार कैसे ये क्वेश्चन हो पा रहा है। बिल्कुल ध्यान से सभी लोग देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा इसको जूम इन कर दीजिए, क्वेश्चन क्लियर दिखाई दे। एक नाव को धारा के विपरीत बी से ए तक की दूरी तय करने में और धारा की दिशा में ए से बी तक की दूरी तय करने में कुल मिलाकर हमारे पास यहाँ पे 3 घंटे लगते हैं। अब कहता है कि शांत जल में नाव की चाल दे रखा है और धारा की गति हमें दोनों दे रखा है, तो वो दूरी आपको बतानी है, जो दूरी कितनी है वो हमें बतानी है। हमारे पास क्या क्या दे रखा है उस पर जरा ध्यान दीजिएगा भाई। शांत जल में नाव की चाल दे रखा है और धारा की गति हमारे पास, यानी नाव की चाल और धारा की गति उसने दोनों दे रखा है। लेकिन ये क्या क्वेश्चन उस तरीके से दिख रहा है क्या कि धारा की दिशा में जाने में, धारा की अपोजिट दिशा में आने में, क्या उस तरीके से दिख रहा है? इसका मतलब क्या हम रेशियो आराम से लगा पा रहे होंगे? बिल्कुल लगा पा रहे होंगे, बस आपको ये सोचना है कि किस तरीके से लगा पाओगे। देखो इसको करने का तरीका दूसरा भी है, मैं आपको पहले सिंपल मेथड बता देता हूँ, फिर रेशियो का जो हम लगातार करके आ रहे हैं ना वो वाले मेथड भी आपको मैं बता देता हूँ। पहले सिंपल वाला आ जाओ, देख लो। हमें बताना है दूरी बताओ कितनी होगी। अगर मैंने मान लिया कि हमारे पास जैसे मान लो कुल मिला के जो दूरी होगी वो डिस्टेंस डी होगा। अब बताओ आप लोग कि डी डिस्टेंस जो है वो कह रहा है नाव की स्पीड 9 है और धारा 3 है। अगर डायरेक्शन में जाएगा तो क्या दोनों जुड़ेगा, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो क्या दोनों घटेगा। Distance upon time, distance upon time, direction में जाने में, अपोजिट डायरेक्शन में आने में, यानी टोटल जो समय, क्योंकि distance upon time is equal to distance upon speed is equal to time, यानी टाइम हमारे पास 3 घंटे दे भी रखा है। भाई हमने तो फॉर्मूला पढ़ ही रखा है ना, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपान टाइम। अगर हमें डिस्टेंस अपान स्पीड कर दिया तो हमारे पास टाइम आ जाएगा, और ये एक्चुअली में हमारे पास डिस्टेंस और स्पीड ही दे रखा है। समझ में आ रहा है, आसान लग रहा है। तो अगर आप चाहो तो ऑप्शन से उठा लो, और ऑप्शन से यहाँ पे हम डी की वैल्यू रख सकते हैं, यानी एक डिस्टेंस की वैल्यू रख सकते हैं, और वो हम आराम से निकाल सकते हैं। ये तो हो गया ट्रेडिशनल मेथड जिससे हम क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते हैं। बहुत बड़ा नहीं है, इसलिए घबराने की भी जरूरत नहीं कि आपको यार कि हम इससे कैसे कर पाएंगे कैसे कर पाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आसान सा है, इजी तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से कर पाओगे। ठीक, अब आओ जरा समझते हैं इसको हम रेशियो मेथड यानी एसजी वाले मेथड से कैसे कर पाएंगे, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। रेडी एवरीवन, आओ जरा समझते हैं यार, है ना।
देखो Lockdown_Series शुरुआत किया ना, 20 दिनों में लगभग लगभग जितने चैप्टर हो पाएंगे सब खत्म कर डालेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। जब स्टार्ट किया सीरीज तो चलेगा भी। आओ, शांत जल में नाव की चाल 9 है और धारा की चाल 3 है। भाई नाव की चाल मतलब डी और धारा की चाल मतलब यू, क्योंकि डाउन स्ट्रीम को ही तो हम लोग बोट वाली स्पीड बोलते थे, याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है? और ये हमारे पास करंट वाली स्पीड हो गई, सिंपल सादी बात है। अच्छा, अगर स्पीड पता तो क्या हम डायरेक्टली रिलेटिव स्पीड निकाल सकते हैं? क्यों? इससे पहले वाले क्वेश्चन में तो टाइम पता चल रहा था ना, तब हम स्पीड निकालते थे, यहां तो डायरेक्टली स्पीड पता चल गया। रिलेटिव स्पीड 9 3 12, 9 में से 3 जाएगा 6, ये रिलेटिव स्पीड आ गई। अच्छा, अब हमारे पास रिलेटिव स्पीड आने के बाद अब हम आएंगे टाइम पे, क्योंकि रिलेटिव स्पीड निकाले बिना कुछ हो नहीं सकता। अब टाइम जब निकालोगे तो 6 और 12 आ गया। हमारे हिसाब से टोटल टाइम लग रहा है 18 ratio, but according to question 3 घंटे लग रहा है, तो एक रेशियो बराबर तीन बटे अट्ठारह यानी एक बटे छह घंटे। और हमें चाहिए टोटल दूरी, दूरी होता है speed into time, speed into time यानी बारह छक बहत्तर, तो दूरी आएगा 72 रेशियो और एक रेशियो की वैल्यू एक बटे छः, तो आंसर आ जाएगा 12 किलोमीटर कुल मिला के हमारे पास दूरी हो गई। अब हम 12 अगर यहाँ पे ऑप्शन में भी रखते तो भी हमारे पास वही आंसर आता, आराम से हम इस क्वेश्चन को कर पा रहे होते। ठीक है गाइज, पक्का है, सबको एकदम क्लियर हो गया, पक्का है, आसान लग रहा है ना? कैसे? जैसे बारह अपान नौ प्लस तीन, बारह अपान नौ माइनस तीन, हमारे पास 3 घंटे आना चाहिए थे। नौ तीन बारह यहाँ एक आ जाएगा और ये छः दूनी बारह यहाँ दो आ जाएगा, टोटल 3 घंटा हो गया। तो क्या 12 हमारे पास सही आंसर आ रहा है? और क्या ये रेशियो का मेथड सारे बालक बालिकाओं को भी समझ में आ रहा है? एकदम आसान है। एक और क्वेश्चन इसी पे करते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा, जल्दी से करो, जल्दी से सोचो कैसे। कुल मिला के 3 घंटे, यहाँ स्पीड है, ये 6 है, ये 2 है, रिलेटिव निकालोगे 6 2 8, 6 में से 2 जाएगा 4। अब हम आ जाएंगे टाइम पे, 4 और 8 आ जाएगा, ये रिलेटिव स्पीड है। हमारे हिसाब से टोटल 12 रेशियो लग रहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 3 घंटे लग रहा है, तो एक रेशियो बराबर तीन बटे बारह यानी एक बटे चार घंटे हो गया। हमें चाहिए पूरी दूरी, पूरी होता है स्पीड इंटू टाइम, यानी आठ चौका बत्तीस रेशियो, बत्तीस और एक रेशियो की वैल्यू एक बटे चार, चार अठे बत्तीस, आठ kilometre is the right answer of this question. कितना जल्दी आंसर आ रहा है, जितना आप ऑप्शन में सोच के लगाते उतना हम यहां पे बहुत आसानी से लगा दे रहा है, बिना किसी परेशानी, बिना किसी दिक्कत का। सबको समझ में आ रहा है, आसान लग रहा है। अगला पार्ट उसका आपको देखने में बिल्कुल मजा आ रहा होगा कि यार सर जी बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहा है और किसी तरीके से हमें कोई परेशानी नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, अब उसी का थोड़ा सा और अपग्रेडेड मेथड पे आते हैं। अपग्रेड वाला मेथड कौन सा और हम इसे कैसे कर पाएंगे, ध्यान से समझते हैं।
आओ भाई, सात किलोमीटर हमारे पास स्पीड दे रखा है और यहाँ पे तीन दे रखा है, रिलेटिव आप निकाल लोगे, सात तीन दस, सात में से तीन जाएगा चार। हमें अब चाहिए टाइम, बिकॉज ऑफ यहाँ पे उसने कहा छह घंटा ज्यादा लग रहा है, ठीक, तो टाइम क्या होगा चार और दस, उसके हिसाब से छह घंटा ज्यादा लग रहा है और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन भी छह ही आ रहा है, तो छह रेशियो बराबर छह, एक रेशियो बराबर एक, तो पूरी डिस्टेंस दस चौका चालीस रेशियो बराबर चालीस। लो आ गया आंसर। कितना आसान हो गया, कितना इजी हो गया, बहुत आसानी से आपने आंसर सॉल्व कर लिया बिना किसी परेशानी, बिना किसी दिक्कत का। और ऐसे क्वेश्चन बार बार पेपर में भर के आते हैं और ऐसे क्वेश्चन आपको करना बहुत जरूरी होता है, पक्का है। चलो अब आते हैं अगले वाले क्वेश्चन पे। पढ़ो जरा इस क्वेश्चन को और देखो भैया क्या कहता है ये क्वेश्चन, और इसको लो अपना होमवर्क। सेम वही क्वेश्चन है, खाली डाटा यहाँ पे डिजिट अलग अलग है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना आपको, और हर बच्चा कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताएगा क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का सही आंसर। Boat & Stream का हमने कुल मिला के जितने भी टाइप्स थे वो हमने यहाँ पे कवर कर रखे हैं आपके रेलवे की परीक्षाओं के लिए, वो यहाँ पे चौथे वाले Lockdown_Series में। पांचों Lockdown_Series मंगलवार से शाम को स्टार्ट हो जाएगा अपने वही समय में, सात बजे से लेके जो भी समय होता है उसमें हम स्टार्ट करेंगे। और पांचों वाले Lockdown_Series में मैथ के कुछ और अच्छे चैप्टर देखेंगे जो कि मंगलवार यानी कि चार मई को शाम को सात बजे स्टार्ट होगा। अभी आपको ये Lockdown_Series का ये पार्ट देखना है जो कि बहुत बेहतरीन है। और आपको मैं बता दूं, अगर आपने Group D का अभी जो है पेड कोर्स नहीं ले रखा है तो आपको मैं बता दूं सीबीटी टू में अभी रीजनिंग और बाकी क्लासेस तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि टीचर्स नहीं आ पा रहे हैं, लॉकडाउन चल रहा, आपको भी स्थिति पता है बढ़िया से, बट मैं अपनी पूरी क्लासेस तो ले ही रहा हूँ। दो बजे आपके लिए मैथ की क्लास ले, लेकर आने वाला हूँ Group D वाले में, और जो आपके जो N T P C C B T two है, जो Group D है उसमें मैं चार बजे वाली मैथ की क्लास लेकर आ रहा हूँ। तो इस दोनों क्लासेस को जरूर देखिए, one of the best math classes, one of the सबसे तगड़े तरीके से आपको सारे कॉन्सेप्ट बेहतरीन तरीके से बेसिक से समझ में आने वाले। ओके, तो इस Lockdown_Series को कंटिन्यू रहेगा, जुड़े रहिए, जैसे जैसे फैकल्टी आते रहेंगी वैसे वैसे Lockdown_Series भी आता रहेगा। Thank you so much, bye bye, good night, take care, thank you so much guys.